कहिए कैसी हैं आप क्या करें जब पती को हो मुबाइल की लत देखिए वैसे तो आप सभी के कमेंट्स अलग अलग प्रॉब्लम्स को लेके आते ही रहते हैं पर एक प्रॉब्लम ऐसी है जिसके बारे में मान के चलिए कि 80% तक कमेंट्स आते हैं आप सभी के मतलब इतनी कॉमन है वो प्रॉब्लम और वो प्रॉब्लम क्या है की पती की मुबाइल की लत बहुत जादा अपने पास रखना मुबाइल हर समय मुबाइल करते रहना मतलब और जैसे कुछ लाइफ में हाई नहीं सारे समय मुबाइल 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 क्या करते हैं उसमें या तो गेम्स खेलेंगे या फिर मैसेज़ज जरेंगे या चैटिंग करेंगे या सोशल मीडिया पर रहेंगे या लंबी-बाते करेंगे और इस आदत की वज़े से क्या हो गया अब क्या-क्या होना शुरू हो गया कि सुबह उठते हैं जब सबसे पहले तू मोबाइल चाहिए बात्रूम म किये जा रहे हैं ध्यान मोबाइल में है इतना अजीव लगता है कि मैं किस से बात कर रहे हूं या फिर जैसे बच्चों को जुर्थ है और वो मोबाइल ले गए कुछ देर के लिए तो बहुत इंपेजेंट हो जाते हैं और इतना ही नहीं मोबाइल को silent पर रख दिया कि चलो ह silent पर होते हों भी तो क्या करें मतलब बहुत जादा हम irritate हो रहे हैं इसकी वज़ज से बहुत स्बस्ची दूखी हो रहे हैं बात बात पर गुसारल्य क्या करें किस तरह से करें तो यही मैं बताने आई हूं आज की हम क्या करें सबसे पहले तो देखिए बिल्कुल clear बात है क कि इस बात को personally नहीं लेना personally कैसे कि आम तोर पर ladies क्या सोचने लगती है कि जैसे जब husband को इसकी आदत हो जाती है mobile की कि मेरा ही कोई कसूर है wife का अपना ही कसूर है मैं सुंदर नहीं रही या मेरे में वो बात नहीं रही या मैं boring हो गई अपना fault मानने लगती है तो please इस चीज़ को तो सोचना बंद कर दीजिए जैसे और लत नहीं होती और आते नहीं होती ये mobile की भी वैसी है ये उनको लगी हुई है इसमें आपका fault नहीं है प्लीज खुद को blame देना बंद कीजिए सबसे पहले तो ये क्योंकि blame कर रही है नेगेटिव हो रही है तो उससे क्या फैदा होगा आप अपनी सेहत क्यों खराब कर रही है तो सबसे पहले तो इसको personally बिल्कुल ने लेना अब हमने काम करना है कि हमने खुल के बात करनी है देखे जब मैं खुल के बात करने की बात करती हूँ उसका मतलब ये नहीं होता खुब उची उची चिला कर गुसे में और जो body language है वैसी करके दिखाना कि भी बहुत irritate हो रह है दिल से बात करनी है और दिल की बात करनी है जैसे कि husband को ये बोले कि क्या आपको वाकरी में मुबाइल करना इतना पसंद है या कोई और बात तो नहीं है कि जो आपको मेरी नहीं पसंद या बच्चों के नहीं पसंद एक खुल के बात करनी है उन से कि क्या वाकरी में आप इतना लाइक करते हैं मोबाइल को कि इनकी वज़े से आप हमें नेगलाइक कर रहे हैं मैं कितनी बार आप से बात करते हूं आप मेरी तरफ भी ना देखे हुँआ कर देते हैं बस बच्चे आपके पास कितनी बार मन से आते हैं कितना कुछ बात करना चाहते हैं, कितना कुछ कहना चाहते हैं, response ही नहीं बिलता है उनको. देखें, बच्चे तो इतनी बात समझते हैं न, कि अगर पापा काम कर रहे हैं, office का काम है, या कोई ऐसा काम है, तो उनको disturbed ना किया जाए, बच्चे इतना समझते हैं, पर उनको भी पता है कि ये तो mobile हो रहा है खाली, ये तो खाली comments के जवाब दिये जा रहे हैं, ये तो खाली chatting हो रही है, ये तो खाली दोस्तों से भात हो रही है, ये तो खाली time pass हो रहा है, तो क्या उनको feel नहीं होगा, वो मेरे पास आके शिकायत करते हैं, इस तरह से उनसे बात करनी है, देखें, जैसे मैं आपसे बात करे थी ना, कि बहुत सारी ladies के comments आते हैं, एक lady ने क्या लिखा, उसने लिखा, जब उसकी बेटी आट महीने की हुई, तो उसने जिसे crawl करते हुए, वो एकदम से खड़ी हो गई, उस lady ने जो बताया, crawl करते हुए, एकदम से खड़ी हो गई, और उसने चार स्टेप्स लिए, जैसे ही वो खड़ी हुई, तो उस lady ने अपने husband को, जो की वही बैटे हुए थे, जो की mobile कर रहे थे, उनको बोला कि जल्दी देखो बिटिया को, जल्दी देखो नीशु को, उसका नाम नीशु है, जल्दी देखो नीशु को, और उसने खाँ अभी देखता हूँ, एक मिनट, मतलब एक मिनट में क्या देखते हुए, उसने तो चार स्टेप्स लेने थे, और वो गिर गई, जब तक हस्बेंड ने उसकी तरफ देखा, तब तक वो दुबारा बैटके, दुबारा क्रॉल करने लगी, तो उन्होंने इतना precious moment, मतलब पहली बार, उनकी बिटिया, चार कदम चली, कितना precious moment होता है, किसी भी parent के लिए, मतलब हम आज भी याद करते हैं न, उन moments को, उन्होंने वो मिस कर दिया, तो इस तरह से कहें कि, तेको time का पता नहीं लगता, बच्चे इतनी जल्दी बड़े हो जाते हैं, बार में बच्चे अपने अपने सब सेट हो जाएंगे, चले जाएंगे, हम उनकी यादों में रह जाएंगे, तो क्यों नहीं आज में जीएं, आज जो बच्चे moments कर रहे हैं, आज जो हम देख रहे हैं, उसको enjoy करें, हम क्यों miss कर देते हैं, तो वो लेडी के मन में हमेशा एक बात रहती है, और हो सकता उसके हस्बेंट के मन में भी हो, कि हाँ मैंने ये चीज़ मिस कर दी, पर ये चीज़ हो गई ना हमेशा के लिए हो गई, कि जब बिटिया चार कदम चली थी, हस्बेंट ने नहीं देखा, एक दूसरी लेडी ने भी अपना experience शेयर किया, उन्होंने ये बताया कि जैसे वो किसी पार्टी में जा रहे थे, तो वो अपनी एक ड्रेस ले आई हस्बेंट के सामने, कि ये पहन लो, उन्होंने देखा ही नहीं उसकी तरफ, मतलब गर्दन उठाके नहीं देखा, ध्यान पूरा नीचे ही मुबाईल के तरफ, हाँ, ठीक है, तो वाइफ ने कहा, देख तो लो, उन्हें का, मुझे पता है, बढ़िया है, ये पहन लो, अच्छी लगेगी, ठीक है, उसने पहन ली, वो तियार हो गए, जब नीचे जाने लगे, गाड़ी में बैठने लगे, तो हस्बंड की नजर अचानक उसकी ड्रेस पे गई, वाइफ की ड्रेस पे, ये क्या पहन रखा है, तो उसने कहा, आप से तो पूझा था, उसने कहा था, ये क्या है, मैंने कहाँ हाँ की होगी, मैंने नहीं की होगी हाँ, मतलब साफ साफ इंकार कर दिया, मैंने कहाँ देखा था, मुझसे कहाँ पूझा था, तो अब तो वो चले गए थे पार्टी में, पर वो इतनी जादा उस lady ने बताया कि मैं बिल्कुल enjoy नहीं कर पाई party को और इतना mood खराब रहा कि इसकी वज़े से आप कितना ignore कर रहे हैं हमें इतना दुख होता है बहुत feel होता है तो ये चीजे जैसे मैं बोल रही हूँ ना कि खुल के बात करनी है ये honest conversation होनी चाहिए अपने दिल की बात उनके दिल तक पहुंचानी है कि आपको वाकई में अच्छा नहीं लगता पर बहुत अराम से फिर एक चीज और कि हम अपनी बात को हम यह सोचे कि हम बोलेंगे और वो मान जाएंगे ऐसा नहीं होता हम अपनी बात impose नहीं करा सकते हैं हम उनसे अराम से बात करके उनको समझा जरूर सकते हैं जैसे कि हम यह कहें कि नहीं इस समय तो आपने बोबाइल नहीं करना तो यह possible नहीं है है यह तो आपने भी देखा होगा experience भी किया होगा कि यह possible नहीं है हम जितना कहेंगे न वो उतना ही जादा करत या और काम है उसको पता है कि मिर को आदे से एक घंटा भी लगेगा तब आप कर लीजे मुबाइल तब कोई दिक्कत ही नहीं है पर जिस समय मैं बैठी हूँ आपके पास या बच्चे बैठी हो आपके पास तब आपने मुबाइल को एक तरफ रख देना है जिस समय कोई नही करेंगा डेकर आप फिजिकली तो यहां पर प्रेज़ंट है हैं आपको मैंटली भी यहां पर प्रेजंट होने उससे क्या हो रहा है कि जो फैमलि लाइफ है न वह डिस्टरब होरी है यह जो आदत है न यह फैमली लाइफ को स्पॉयल भी कर सकती है और उसको जोड़े भी ये आपके उपर है कि आप क्या जाते हैं बहुत जादा खुल के अच्छे से उनसे बात करनी है और अपने दिल की बात शियर करनी है कि बच्चे अलग डिस्टरब हो रहे हैं मैं अलग डिस्टरब हो रही हूँ मैं अलग स्ट्रेस में जाय जा रही हूँ पचे अलग से चिट्चिडे हो रहे हैं इस बात को खुल के करना है और एक चीज और भी ध्यान रखनी है कि जो उनकी hobbies हैं मतलब जो उनके plus point हैं उनको encourage करना है और उसमें involved होना है कई बार क्या होता है कि जैसे मान लेजिए for example husband को cricket का शौक है ठीक है वो बैठे होने हैं तो आप ओहो cricket हो इतना बोर आपको सास बहु के अच्छे लगते हैं तो आप उठके वहाँ से चलेगा कि मुझे शौक नहीं है फाल्तो की चीज है यह क्या है तो उनके साथ बैठिये उनके साथ involved होई क्योंकि आप तो उठके चलेगे देखिए मैं क्यों कह रही हूं आप उठके चलेगा है अब husband बैठे है अकेले तो वह क्या करेंगे हाथ में उनके मुबाइल होगा थोड़ी दिर रुक रहे हैं मतलब किसी से बात करनी है अपने friend से discuss करना है या किसी को मुबाइल पर message करना है या चलो social media पर कोई status update करना है तो फिर वह उसमें उनका ध्यान जाएगा क्योंकि वह अकेले बैठे है ना उनके पास क्या है कि उनका ध्यान उधर से हटेगा कि चलो वह interest ले या माल लेजिए कि husband को gardening का शौक है तो आप उनको encourage कीजिए आप भी उनके साथ रेगे हम क्या है ऐसे टाइम में ना ladies थोड़ से पीछे हट जाती है क्या है इतना boring है मैंनी जा रही मैंनी कर उनका साथ दीजे हम जो ह मैं बताती हूं कि जैसे मा लेजे husband जो है game खेल रहे है मा लेजे ठीक है उनके किसी friend का phone आ गया तो उन्होंने का husband ने की मैंनी बात कर रहा है अभी game बिल्कुल अच्छी उस पर चल रहा है अभी निवा बात कर रहा है थोड़ी देर में करूंगा तो हम क्या कहते हैं उनके friend नहीं है वो लगे हो यह game खेले में या कुछ और mobile में जोटे हो है मतलब उनका ध्यानी नहीं है तो वो इशारा कर रहे है कि अभी करूंगा 10 मिन बोल दो तो फिर वो क्या बोल रही है कि अभी bathroom में मैं 10 मिन बात कराती हूं तो कहीं ना कहीं हम husband की help कर रहे है उस काम में जो क कि जैसे मालीजे खाना ही खा रहे है खाते वक्त तो बिलकुल कोई यूज नहीं करेगा कोई मतलब कोई यह नहीं है कि husband के लिए मना है बाकी बच्चे भी कर रहे है वाइफ का भी रखा हुआ है वो भी खाना बनाते मैसेज देख रहे है नहीं कोई नहीं करेगा दूर रख कि तक यह के निचे भी रखे सोते हैं रात को किसले रखे सो रहे हैं जैसे अगहें तो मुलते हैं की ताइम देखना होता है वी तiu प्रस्सका कुछ रखने की बंचार्ण होते इसकी तो ना अलांव रख तक यह के पास अलाम रख लें वह बजएगा आप से टाइम भी देख सकते हैं अभी घड़ी रखी हुई है देख लेंगी टाइम तो इन चीजों से दूरी बना के अच्छा कई बर क्या होता है कुछ एप्स ऐसी होती है जो डाउनलोड की हुई होती है उसके नोटिफिकेशन पर नोटिफिकेशन आए जाते हैं तो फिर लगता है कि पता नहीं किसका है किसका है तो एक बर देखना पड़ता है तो अगर उसकी इतनी जूर्त नहीं है तो उसको डिलीट भी कर सकते हैं कुछ जूर्त ही नहीं है कुछ रूल्स हमें ही बनाने पड़ेंगे और वो सब फ बस्तार बढ़ना पड़ेगा हम यह सोचें कि हमने आज से तो काम करना शुरू कर दिया इस पे यह जो बाते बताई हैं इस पर हमने बात करनी काम करनी शुरू कर दिया तो कल से ठीक भी हो जाएंगे नहीं यह भी एक तरी की addiction है लत है यह नहीं ठीक होती एक दम से तो मुझा था क्रिएटिव काम में बिजी रखना है तो क्यों कुछ करें ना हम क्यों था को टाके जा रहे हैं अपनी वेलियुभ तो बनाया है थी कैज वह बुजी है तो हम इतनी बात कर ली हम इतनी बार समझा लिया वह नहीं समझते तो हम भी कुछ creative करें हमने खाली नहीं बैटना अपना time नहीं वेस करना हम भी अच्छे हैं हम भी कुछ कर सकते हैं life में हम क्या खाली यही बैट के देखते रहेंगे कि मतलब money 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 अपने आपको यह कहना है और जिस चीज में आपका interest है वो चीज करनी शुरू कर दीजिए उनको भी realize होने दीजिए न मतलब आप हमेशा उनको realize कराती रहती है कराती रहती है वो भी तो realize करें कि क्या बत हो गई अब कोई कुछ कहता ही नहीं है कोई टोकटा की नहीं होती कोई कुछ बोलता नहीं है हुआ क्या है सब तो एक बार उनको भी realize होने दीजिए वैसे देखे ये तो थे कुछ points वैसे आप क्या सोचती है और किस तरह से हम कर सकते हैं या क्या solution निकाला जा सकता है ज़रूर बताइएगा आपके comments का मुझे इंजा रहेगा और हाँ अगर आपने मेरा य कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है तो please आप इसको share भी ज़रूर कर लिजेगा ठीक बाई